आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे Australian Genocide. देखिए, ब्रिटिशर यूरोपियंस जहां जहां गए वहां वहां इन्होंने जेनोसाइड किए, मूल निवासियों को खत्म कर दिया। जो इंडिजिनस पीपल होते हैं ना, जहां जहां के मूल निवासी होते हैं, जो ट्राइब्स होते हैं, उनको खत्म कर दिया। तो ऑस्ट्रेलिया ब्रिटिश की कॉलोनी रही। डेढ़ साल तक इन्होंने, डेढ़ सौ साल तक इन्होंने, डेढ़ साल बोल रहा हूँ, I am sorry, डेढ़ सौ साल तक इन्होंने ऑस्ट्रेलिया पे राज किया। ऑस्ट्रेलिया स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है, बहुत बड़ा देश है, न्यूजीलैंड भी उसमें आता है। हम देखेंगे ऑस्ट्रेलिया के बारे में भी जानेंगे। ऑस्ट्रेलिया में टोटल छह स्टेट्स और दो टेरिटरीज हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिद्धंत को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं दोस्तों, आप StudyIQ का ऐप डाउनलोड करिए, वहां से आप इनको अवेल कर सकते हैं। ट्विटर पे मैं आ गया हूँ, ये रही मेरी आईडी। देखिए ये है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो अगर ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो यहाँ पे भैया ट्राइब्स ही रहती थी, मूल निवासी रहते थे, लेकिन 1788 में सब कुछ गड़बड़ हो गया जब कैप्टन कुक यहाँ पे अपना शिप लेके आ गए। देखिए बहुत सारे वॉयेजेस किए, मैंने आपको बताया था कि इधर ये सब कुछ शुरू हुआ था भारत से ही, क्योंकि जो यूरोप से जो जमीनी रास्ता था, इस्लाम के उदय के बाद जमीनी रास्ते पे अरब्स का कब्जा हो गया, ठीक है। उनका कब्जा तो वहां पे दिक्कत होती थी, वो खतरे से खाली नहीं रहता था। तो फिफ्टींथ सेंचुरी आते आते समुद्री रास्ता खोजो, तो वास्को डगामा ने भारत को खोज लिया, ठीक है। और उसके बाद फिर वोయేजेस शुरू हो गई, इधर क्रिस्टोफर कोलंबस अमेरिका चले गए। और जब ये यूरोपियंस ने नए नए आइलैंड्स, नए नए कॉन्टिनेंट्स को खोजा, तो प्रॉब्लम ये हुई कि ये लोग अपनी कॉलोनीज बनाने लगे। ये लोग वहां पे जाते थे, पहले एक जाता था, एक इंसान, एक कैप्टन बकायदा जाता था, ये स्पॉन्सर किए जाते थे, ठीक है। जैसे क्रिस्टोफर कोलंबस को स्पेन ने स्पॉन्सर किया, इधर पुर्तगाल ने वास्को डगामा, तो ये सब स्पॉन्सर किए जाते थे, ठीक है। ये लोग जाते थे और उसके बाद ये बोलते थे, जब वापस आते थे ये बोलते थे कि अरे हाँ वहां तो बहुत बढ़िया है और सब लोग हैं वहां पे, और हम वहां पे अपनी कॉलोनी और एक्सपेंशन वहां से कर सकते हैं, बहुत अच्छा है, रिसोर्सेज भी होंगे। तो उसके बाद बाकायदा पूरी फोर्स के साथ ये लोग जाते थे और उस कॉन्टिनेंट या लैंडमार्क को कैप्चर कर लेते थे। और एक ये भी होता था कि क्रिश्चियन मिशनरीज को लेके जाते थे, ठीक है ना, वहां पे उनका ये होता था कि क्रिश्चियनिटी को फैलाओ। तो अब हम ये देखते हैं ऑस्ट्रेलिया में भी सेम चीज यही हुई, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारी ट्राइब्स थी, यहाँ पे क्या के मूल निवासी थे, ठीक है, एबोरिजिनल्स जिनको बोला जाता है, एबोरिजिनीज, ठीक है, बहुत सारी ऑस्ट्रेलिया में इस तरीके की ट्राइब्स थी। तो जब ब्रिटिश यहां पे आए, भयानक कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुई जिसको फ्रंटियर वॉर बोला जाता है, जो कि 1788 से लेकर 1934 तक लगातार लड़ाई चलती रही दोस्तों, लगातार, ठीक है। जाहिर सी बात है, आप जहां पे कब्जा करने जा रहे हैं, ऐसा तो है नहीं कि आप सबको साफ कर देंगे, तब तो प्रॉब्लम हो जाएगी आपके लिए, क्योंकि आपके भी मरेंगे।
आपको वहां की जो जनता है उससे अच्छे संबंध बनाने ही पड़ेंगे, ठीक है, मिल के आपको चलना ही पड़ेगा, ये तो सबको मालूम है। तो अगर हम ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में छह स्टेट्स और दो यूनियन टेरिटरीज है। चलिए हम देख लेते हैं। ऑस्ट्रेलिया के आपको ज्यादातर पॉपुलेशन और सबसे खूबसूरत शहर यहाँ के कोस्ट पे दिखेंगे। बाकी ऑस्ट्रेलिया में जंगल भी है। अभी आपने ऑस्ट्रेलिया में देखा था कि जंगल में बहुत तगड़ी आग लगी थी, और उसके बाद फिर यहाँ पे आपको डेजर्ट भी मिलेंगे इस वाले एरिया में, ठीक है। तो अगर वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में आपको मिलेगा पर्थ, इसकी कैपिटल। देखिए कैपिटल जो है ना, जो कोस्टल एरिया है ना, ऑस्ट्रेलिया बहुत ही खूबसूरत है, एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। यहाँ पे आपको न्यूजीलैंड भी मिलेगा, थोड़ा सा आप नीचे चले जाएंगे, ठीक है। ये तो ऑस्ट्रेलिया बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है। अरे यार सॉरी। तो यहाँ पे क्या है, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है पर्थ, ठीक है। फिर आपके बाद आता है नॉर्दर्न टेरिटरी, नॉर्दर्न टेरिटरी, फिर उसके बाद साउथ ऑस्ट्रेलिया। साउथ ऑस्ट्रेलिया की अगर आप बात करें तो कैपिटल है एडिलेड। क्वींसलैंड, क्वींसलैंड एक और बहुत ही खूबसूरत शहर। क्वींसलैंड की बात करें तो अगेन ब्रिस्बेन कैपिटल है। आपने, आपको इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के मैचेस याद आ रहे होंगे। ऑस्ट्रेलिया में जब, जब मैच होते हैं तो यह ब्रिस्बेन, पर्थ, पर्थ की पिच बहुत ही खतरनाक है, ठीक है। Adelaide, Melbourne, New South Wales एक और स्टेट जिसकी कैपिटल है मेलबर्न। और यहाँ पे अच्छा ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है, चलो कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ, और प्राइम मिनिस्टर भी मुझे बताना कि ऑस्ट्रेलिया का कौन है, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको टैस्मानिया मिलेगा, इनकी टेरिटरी, ठीक है। यहाँ पे आपको होबार्ट, होबार्ट में भी बहुत मैच होते हैं और अब तो बहुत ही खूबसूरत होबार्ट तो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है। सिडनी भी फिर आपको इधर पे न्यू साउथ वेल्स में मिलेगा, ठीक है। सिडनी न्यू साउथ वेल्स में ऑस्ट्रेलिया के सबसे खूबसूरत शहर है, ठीक है। सिडनी है, मेलबर्न है, कैनबेरा है, ठीक है, गिलोंग है, बहुत खूबसूरत। तो ये पूरा ऑस्ट्रेलिया आपके सामने है। अब शुरुआत कहां से होती है? शुरुआत होती है 1770 से। 1770 से जेम्स कुक जो है, जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया को डिस्कवर किया, वो आए, यूरोपियन थे वो, ऑस्ट्रेलियन ईस्ट कोस्ट पे आए, ठीक है। देखिए मैप याद रखिएगा, मैं यार ये फ्लिपिंग हो जाएगी बट कोई बात नहीं, चलो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हम ये देखते हैं कि यहाँ पे ईस्ट कोस्ट पे बाकायदा आए और उसके बाद इन्होंने क्या किया, यहाँ पे उतरे। जब जेम्स कुक आए तो इनका स्वागत बहुत अच्छे से नहीं हुआ था। स्वागत नहीं करोगे हमारा, सलमान खान स्टाइल में उतरे, लेकिन इनको बहुत मारा गया, ठीक है। मारा इन द सेंस कि इनके ऊपर हमले हुए। वहां की जो ट्राइब्स थी वो जब देखा कि ये बाहर से आ रहा है तो काफी कॉन्फ्लिक्ट हो गई, ठीक है। तो जेम्स कुक और ट्राइब्स के बीच कॉन्फ्लिक्ट हुई, लेकिन अल्टीमेटली भैया देखो यूरोपियंस ताकतवर बहुत ज्यादा थे। गन पाउडर भले ही चाइना में इस्तेमाल हुआ हो, लेकिन चाइना के ही गन पाउडर को यूज करके ब्रिटिश ने एक्सपेंशन शुरू किया, क्योंकि ब्रिटिश में इस समय इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन भी आ गया था। तो अगर हम बात करें तो ब्रिटेन में क्या होता है, ब्रिटेन में जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया तो उनके पास खूब पैसा आया और गन पाउडर, बताइए चाइना के ही गन पाउडर का यूज करके चाइना पे ही कब्जा कर लिया, है ना। नाइनटीन्थ सेंचुरी में पूरा वेस्टर्न इन्फ्लुएंस। एनीवे वो एक अलग कहानी है। तो जेम्स कुक की बात करें तो जेम्स कुक आया ऑस्ट्रेलिया पे, शुरू में प्रॉब्लम हुई, लेकिन अल्टीमेटली हम देखते हैं कि जेम्स कुक जीतने में कामयाब हो गए और उन्होंने जो न्यू हॉलैंड है उसको 1770 में ले लिया।
एक महीने के अंदर अंदर न्यू हॉलैंड को ले लिया, ठीक है। और यहाँ पे हम देखते हैं, अपने साथ में लेके गए थे, इनको भी नुकसान हुआ था, ऐसी बात नहीं है। इन्होंने ये बताया कि यहाँ पे कोई एग्रीकल्चर का साइन है ही नहीं, कोई डेवलपमेंट नहीं, कहाँ से होंगे, क्योंकि यहाँ पे सब मूल निवासी रह रहे हैं, ठीक है। उसके बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट चाहती थी कि ऑस्ट्रेलिया को एक प्रिजन कॉलोनी बना लिया जाए। 1786 आते आते वापस गई है जेम्स कुक, इन्होंने बताया अरे भैया ऑस्ट्रेलिया चलो, वहाँ पे कोस्ट है, मजा आ जाएगी, वहाँ कॉलोनी बना, ब, बनाते हैं। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ये सोच रही थी ये काम करते हैं इसको, जैसे भारत में अंडमान एंड निकोबार काला पानी था ना वहाँ पे, आज भी सेल्युलर जेल बहुत फेमस है, सावरकर, वीडी सावरकर वहाँ पे रहे थे, उनकी बायोग्राफी कवर की है। तो अगर हम बात करते हैं तो ब्रिटिश गवर्नमेंट बड़ी, जो सरकार के खिलाफ विद्रोह करता था ना, ब्रिटिश गवर्नमेंट उसको बहुत कड़ी सजा देती थी। तो ऑस्ट्रेलिया में प्रिजन बना दो, कहीं पे भागने का मौका ही नहीं मिलेगा, लेकिन ऑस्ट्रेलिया बहुत बड़ा है, ठीक है। तो अगर 1786 में यहाँ पे इन्होंने सोचा, ब्रिटिश सरकार ने सोचा कि प्रिजन कॉलोनी बनाए, लेकिन अगेन रिसोर्सेज मिलने लगे। देखिए ज्यादातर जो यहाँ के रिसोर्सेज मिलेंगे ना, नॉर्दर्न टेरिटरी पे खूब सारे रिसोर्सेज मिलते हैं। तो जब यहाँ पे गोल्ड मिलने लगा, गोल्ड जो है ना, सोना, सोने ने सबका दिमाग खराब कर दिया। वो वाला सोना नहीं <laughs> जो गोल्ड होता है, ठीक है, जो मिनरल, जो स्टोन है, है ना। ठीक है, रात में सोते हैं, वैसे आजकल बहुत लोगों को नींद भी नहीं आती है, है ना। ये मैंने बहुत यूथ में काफी प्रॉब्लम देखी कि आजकल लोगों को सोने में बड़ी प्रॉब्लम होती है, तो वो वाला सोना नहीं। तो जब गोल्ड मिला, जिसको गोल्ड रश भी कहते हैं, और यही अमेरिका में ठीक हुआ था, ठीक है। अमेरिका में भी देखिए, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका की कहानी कितनी सिमिलर है, है ना, लेकिन अमेरिका का थोड़ा सा डिफरेंट है ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारी अनइक्वल ट्रीटी साइन की गई, यहाँ पे आपको ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। तो अमेरिका में भी यही हुआ। अमेरिका में जब कैलिफोर्निया में गोल्ड, गोल्ड जब सोने की खदानें मिली, तो वहाँ पे 2 लाख यूरोपियंस को शिफ्ट कर दिया गया, ब्रिटिशर को शिफ्ट, शिफ्ट कर दिया गया। और उसके बाद जो कॉन्फ्लिक्ट हुई वहाँ के मूल निवासी और अमेरिका के बीच में, वो जग जाहिर है, ठीक है। फिर धीमे धीमे यूरोप ने पूरे अमेरिका पे कब्जा कर लिया, और सेम चीज हुई ऑस्ट्रेलिया में भी। ब्रिटिश ने पूरा ऑस्ट्रेलिया ब्रिटिश, जैसे पूरा भारत ब्रिटिश के पास था, वैसे पूरा का पूरा ऑस्ट्रेलिया ब्रिटिश के पास आ गया, कॉलोनी बना ली ऑस्ट्रेलिया की, ऑस्ट्रेलिया। और 1934 आते आते सब कुछ इनके पास था। तो हम ये देखते हैं कि 1786 में सरकार ने सोचा कि चलो हम ऑस्ट्रेलिया में प्रिजन कॉलोनी बनाए, लेकिन 1788 से गड़बड़ शुरू हुई। 1788 में जब फर्स्ट फ्लीट आया ब्रिटिश सेटलमेंट का, और यहाँ से ही जब ऑफिसर्स उतरे, यूरोपियंस को लेके आए, इसमें मिशनरीज भी थी, यहाँ पे जब उतरे तो प्रॉब्लम शुरू हो गई। साउथ न्यू साउथ वेल्स में, अभी मैंने आपको दिखाया ना, न्यू साउथ वेल्स में लोग आए थे, यहाँ पे न्यू साउथ वेल्स में उतरे, और उसके बाद जब ये आए तो जो इंडिजीनियस ऑस्ट्रेलियंस थे उन्होंने देखा अरे ये कौन है इतने गोरे गोरे, उन्होंने बोला कहाँ भैया कहाँ चले आ रहे हो। तो ये जो यूरोपियंस थे, जो ब्रिटिशर थे, इनका कहना था एक काम करते हैं, हम यहाँ पे रहेंगे लेकिन साथ में रहते हैं। ब्रिटिश और जो मूल निवासी थे ऑस्ट्रेलिया के, शुरू में अच्छे से रहे। यहाँ पे मूल निवासियों को बोला गया कि हम आपके फायदे के लिए ही आए हैं, हम यहाँ पे ज्यादा कुछ नहीं करना है हमको, ठीक है, खाली छोटी सी सेटलमेंट बनानी है, पैसा मिलेगा, जमीन आपकी हम छीनेंगे नहीं, तो हमको यहाँ पे रहने दीजिए। बहुत अच्छे से बोला, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा शेयर आपको भी दे देंगे। तो यहाँ पे मूल निवासी मान गए। शुरुआत में इंडिजिनस ऑस्ट्रेलियंस के और ब्रिटिशर के अच्छे रिलेशन थे, लेकिन ब्रिटिश ने चालाकी की। इन्होंने जो इनसे बोला था, अब इंडिजिनियस ऑस्ट्रेलियन से, मूल निवासियों से क्या बोला था, जो ट्राइब्स उनसे बोला था कि हम यहीं पे ही रहेंगे, हम एक्सपैंड तो करने की सोच ही नहीं रहे और आपकी जमीन भी नहीं लेंगे। लेकिन ब्रिटिशर धीमे धीमे एक्सपैंड करने लगे, और जब एक्सपैंड करने लगे, देखिए इनका मेन ऑक्यूपेशन क्या था, जो इंडिजिनियस ऑस्ट्रेलियंस थे इनका मेन ऑक्यूपेशन क्या था? मेन ऑक्यूपेशन ये हंटर हंटर्स थे, गैदरर्स थे। देखिए ऑस्ट्रेलिया में खाने की तो कमी कमी कोई है नहीं, यहां पे आराम से कोई भी ट्राइब फल फूल जाएगी। क्यों? क्यों? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारे जीव जंतु मिलते हैं, मार के खा जाओ। तो ऐसे ही ये लोग जीते थे पहले। लेकिन जब इन्होंने देखा कि यूरोपियंस जो है वो हमारे एरिया में घुस रहे हैं और हमारे खाने पे नजर डाल रहे हैं, यूरोपियंस क्या कर रहे थे, फिशिंग जो ये लोग मेन करते थे अपने एरिया में, वहां पे भी जा रहे थे, ठीक है। तब दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुई। और साथ ही साथ दोस्तों जो हमेशा हुआ है, यूरोपियंस जहां जाते थे ना वो अपने साथ बीमारी भी लेके जाते थे। तो ऑस्ट्रेलिया में आए तो स्मॉल पॉक्स भी लेके आए, जिससे बहुत सारे लोग मारे गए न्यू साउथ वेल्स और क्वींसलैंड में और विक्टोरिया में, समझ रहे हैं। तो ये चीज, तो फर्स्ट सेटलमेंट जब आया तो जैसा कि मैंने बताया कि पहले तो पीसफुल रिलेशन थे, ठीक है। सिडनी में इन्होंने फर्स्ट फ्लीट को एस्टैब्लिश किया, लेकिन उसके बाद प्रॉब्लम शुरू हो गई। अभी मैंने बताया ना सिडनी न्यू साउथ वेल्स में आता है, ठीक है, न्यू साउथ वेल्स ऑस्ट्रेलिया का एक स्टेट है। उसके बाद दिक्कतें शुरू हो गई जब ब्रिटिश ने एक्सपैंड करना शुरू कर दिया और ऑस्ट्रेलिया की जो कोस्ट लाइन है ना न्यू साउथ वेल्स वाली, मैप में देखिए फ्लिपिंग होती रहेगी, I am really sorry, ये जो पूरा का पूरा एरिया देख रहे हैं ना, इस पे ब्रिटिशर ने कब्जा जमाना शुरू कर दिया। और ये एरिया इन्हीं मूल निवासियों का था, यहां से खाना लेते थे, मछली पकड़ते थे, लेकिन यूरोपियंस का कब्जा होने लगा। अब क्या करेंगे, ये देख रहे हैं ना, ऐसे ही युद्ध लड़ते थे, अब ऐसे युद्ध लड़ा जाता है नहीं, ऐसे युद्ध लड़ सकते हैं अगर सामने वाला भी, सामने वालों के वाले के पास कोई बहुत मॉडर्नाइज्ड हथियार नहीं हो। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि यूरोपियंस पूरी तैयारी के साथ आए थे, ब्रिटिशर को भी नुकसान हुआ। देखिए आप बहुत सारे हिस्टोरियंस का यह मानना है, कॉन्फ्लिक्टिंग व्यूज मिलते हैं हिस्टोग्राफी की बात करें, लेकिन बहुत सारे हिस्टोरियंस का यह मानना है ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों ने बड़े ब्रेव वॉरियर थे, ठीक है, ट्रेडिशनल वॉरफेयर था इनका। ट्रेडिशनल वॉरफेयर की बात करें तो यूनिवर्सल था, मतलब हर कोई वॉर में जो भी मेल था उसको बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती थी। तो कुछ जगहों पे तो हमको देखने को मिलता है कि ब्रिटिशर को हरा दिया इन्होंने, भले ही इनके पास मॉडर्नाइज्ड वेपन नहीं थे, गन पाउडर नहीं था, लेकिन सिर्फ भालों से धनुष बाणों से, तलवारों से, लाठियों से इन्होंने उनको हरा दिया, ब्रिटिशर को हरा दिया, बड़े तगड़े से इन्होंने लड़ाई की, ठीक है। तो ऐसा नहीं है ये लोग, ये लोग भी भारी पड़े, लेकिन गोलियों के सामने, बंदूकों के सामने, तोपों के सामने तलवार काम नहीं आते, ठीक है, भाले काम नहीं आते। ये बहुत बड़ी ट्रेडिशनल वॉरफेयर की बात करें तो यहां पे चार तरीके की वॉरफेयर ये जो मूल निवासी थे वो करते थे। एक होती थी फॉर्मल बैटल्स, सामने टू सामने, वन टू वन। दूसरी होते थे रिचुअल ट्रायल्स। रिचुअल ट्रायल्स में क्या होता था, रिचुअल ट्रायल्स की बात करें तो जैसे किसी ने अगर क्राइम कर दिया, ठीक है, किसी ने मर्डर कर दिया, ये इनका खुद का कानून होता था। देखिए जो ट्राइब्स होते हैं ना उनके अपने कानून होते हैं, और अभी भी आप देखेंगे भारत में भी नॉर्थ ईस्ट में चले जाइए, चाहे आप अंडमान एंड निकोबार, भारत में भी बहुत सारी ऐसी ट्राइब्स हैं जिसमें सरकार हस्तक्षेप नहीं करती है, प्रोटेक्शन पूरी देती है लेकिन हस्तक्षेप बिल्कुल भी नहीं करती है। उनके लॉज अभी तक चल रहे हैं नॉर्थ ईस्ट में, देखिए आप, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया में भी ये हो रहा था, इनके अपने लॉ थे, तो अगर कस्टमरी लॉ के हिसाब से किसी ने किसी का मर्डर किया तो उसको सजा दी जाती थी, इसको कहते थे रिचुअल ट्रायल्स। फिर होता था ये लोग क्या करते थे, मूल निवासी वुमेन्स को प्रॉपर्टी समझते थे, है ना, वुमेन को एज अ प्रॉपर्टी भी इन्होंने भी, मतलब इनका भी जो रहन सहन था कुछ ट्राइब्स का वो थोड़ा सा खतरनाक था, तो वुमेन्स को ये प्रॉपर्टी समझते थे और उसका लेन देन होता था, है ना। तो कई बार क्या होता था, वुमेन्स के लिए भी रेट्स होती थी। और चौथा जो वॉरफेयर होता था वो रिवेंज अटैक्स, ठीक है, कि किसी ट्राइब ने किसी के ऊपर हमला किया बदला लेने के लिए इस ट्राइब ने, तो ये बेसिकली होते हैं चार तरीके के वॉरफेयर जो थे ट्रेडिशनल वॉरफेयर, ये मूल निवासी अपनाते थे। लेकिन वही है कि जब ब्रिटिश ने एक्सपैंड किया, ठीक है, और ये एक्सपेंशन पूरा डेढ़ सौ सालों तक चला, 1834 में फ्रंटियर वॉर्स खत्म हुए फाइनली, ठीक है, जब सबको साफ कर दिया ब्रिटिश ने। अब हुआ क्या कि जैसा कि मैंने बताया कि टेक्नोलॉजिकली और लॉजिस्टिकली बहुत ज्यादा एडवांस थे यूरोपियंस, तो इनके सामने इंडिजीनियस पीपल टिक नहीं पाए, ठीक है। अब बहुत सारे इनकी जो ट्रेडिशनल वॉरफेयर, जैसा कि मैंने बताया कि स्पीयर से, क्लब से लड़ते थे, सिंपल वेपन्स थे इनके पास, तो ये तोप खानों के सामने तो चलेंगे नहीं, बहुत मुश्किल होगी। फिर क्या हुआ कि अब हम देखते हैं कि कैसे कैसे एक एक स्टेट में क्या क्या हुआ। सबसे पहले तो फर्स्ट फ्रंटियर वॉर सत्रह सौ पंचानवे में हुआ सिडनी में, न्यू साउथ वेल में शुरू हो गया। जब पहले तो ब्रिटिशर ने इन सबको लपेटे में लिया और बोला कि परेशान मत हो, हम सब तुम्हारे साथ हैं, हम तुमको बिल्कुल परेशान नहीं करने वाले। लेकिन धीमे धीमे जैसा कि मैंने बताया कि कोस्ट लाइन जो है वो ब्रिटिश के पास आ गई, ब्रिटिश जो है वो कोस्ट पे एक्सपैंड करने लगे। अब यहां के जो सेटलर्स थे, देखिए जो सेटलर्स थे ना वो भी डरते थे, भैया देखो ये जो ट्राइब्स थी ना ये बड़ी खतरनाक थी, अपने पे आ जाती थी तो बैंड बजा देती थी, तो सेटलर्स भी इनसे डरते थे, जो ब्रिटिशर थे वो भी इनसे पंगा नहीं लेना चाहते थे, बड़े खतरनाक लोग थे, ठीक है। एक तो हुलिया ही देख के कोई डर जाए। लेकिन हुआ क्या कि ये सेटलर्स ने, जो ब्रिटिशर है, उन्होंने जब एक्सपैंड करना शुरू किया तो बहुत सारी ट्राइब्स के जब क्षेत्र में घुसने लगे, ये इनको नागवार गुजरा, और तब इन वॉरियर्स को पता चल गया कि कुछ तो गड़बड़ है। फिर हम देखते हैं कि जो पहली कॉन्फ्लिक्ट हुई जैसे ही ब्लू माउंटेन्स को सेटलर्स ने क्रॉस किया न्यू साउथ वेल्स में, वैसे ही विराजुरी वॉरियर्स ने इन पर अटैक कर दिया। और फिर हम देखते हैं कि 1824 में बाकायदा ब्रिस्बेन में जो गवर्नर, अब यहाँ पे पूरी कॉलोनी बनना शुरू हो गई है। ब्रिटिशर ने अपनी पूरी सरकार धीमे धीमे करके 1788 में आए और धीमे धीमे करके सबको लेके आने लगे और बाकायदा पूरा लॉ बनाया, कानून बनाया और गवर्नर्स को यहाँ पे स्थापित कर दिया। ठीक है, तो अब गवर्नर्स, भैया ऑस्ट्रेलिया किसका है? मूल निवासियों का। लेकिन कौन आया यहाँ पे? यूरोपियंस। डेफिनेटली कॉन्फ्लिक्ट होगी। आपके एरिया में, आपके घर में कोई दूसरा घुस जाए और बोले कि हमारा एरिया है और धीमे धीमे वो अपने लोगों को लाने लगे, आप और उसमें कॉन्फ्लिक्ट होनी ही होनी है। ठीक है, तो यही वॉरियर्स और यहाँ पे ब्रिटिशर के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुई, जिसमें जीत ब्रिटिशर की हुई और कत्ले आम हुआ यहाँ पे। समझ रहे हैं, यहाँ पे सेटलर्स भी, ब्रिटिशर भी मारे गए। ऐसा नहीं है कि ब्रिटिश उनकी भी जाने गई, उनके ऑफिसर्स की भी जाने गई, लेकिन इंडिजीनियस मूल निवासियों की संख्या बहुत ज्यादा थी। तो 1832 से लेकर 1838 तक हम ये देखते हैं 500 मूल निवासी मारे गए। वैसे इस टोटल में मिनिमम आंकड़ा दोस्तों 40,000 है, मिनिमम 40,000 मिनिमम मूल निवासी मारे गए, मारे गए Australian Genocide में, ठीक है ना, जो कि 150 सालों तक लगभग लगभग चला। और अगर ब्रिटिश की बात करें तो 2 से 2,500 के बीच में, ठीक है, अलग अलग रिसर्च होती रहती है, कॉन्फ्लिक्टिंग हो जाती है कभी कभी वैसे। अब इसमें जो इंपॉर्टेंट मसाकर है, जिसमें वाटरलू क्रीक मसाकर है, मायोल क्रीक मसाकर है 1838 में, ठीक है, जो कि लगातार 1843 तक चलता रहा, जिसमें यूरोपियंस ने इनको मारा, ठीक है। अब भाई आप इनके लोगों को मारेंगे तो ये भी उठ के खड़े होंगे। अब ये तो हुई now new south Wales की बात। फिर उसके बाद ब्रिटिश ने टैस्मेनिया, देखिए कैसे कितनी चालाकी से लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं, एक एक एरिया को अपने कब्जे में ले रहे हैं। पहले new south Wales, new south Wales को खत्म किया, पैरेलली टैस्मेनिया में भी चले गए, वहाँ पे भी अपना सेटलमेंट बना लिया। वहाँ के जो इंडिजिनियस पीपल थे वो पीसफुल थे, ठीक है, वो काफी वक्त तक पीसफुल रहे। लेकिन अगेन जब एक्सपैंड किया, स्पेशली पास्टोरल एक्सपेंशन, कैसे खेती कर सकते हो यार, उनकी जमीन है, आप उनकी जमीन पे अपना हक कैसे जमा सकते हो। तो जब पास्टोरल एक्सपेंशन किया, फिर लोगों मतलब मूल निवासियों और ब्रिटिशर के बीच में कॉन्फ्लिक्ट। अब ये कॉन्फ्लिक्ट इतनी खतरनाक थी कि वहाँ के जो फार्मर्स थे ना, अपने घरों को उन्होंने फोर्टिफाई कर लिया था, ठीक है, एक किले के तरीके से अपने घर बना लिया था कि ये लोग हम पे अटैक करेंगे। इसमें 1828 से लेकर 1830 तक 50 ब्रिटिश मारे गए और न्यूमरस मूल निवासी मारे गए, ठीक है। फिर उसके बाद वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो 1826 में यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट शुरू होती है। अब देखिए वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया और साउथ, ये नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया में, मैं फिर से आपको मैप दिखाता हूं, ये देखिए यहाँ पे जबरदस्त रिसोर्सेज मिले, गोल्ड भी मिला, माइनिंग्स भी, तो ये तो इनके लिए कमाल था। और जाहिर सी बात है जब ये लोग, अरे यार ठीक है, जाहिर सी बात है जब ये लोग यहाँ पे जाएँगे तो यहाँ के मूल निवासी जो हैं वो इनसे कॉन्फ्लिक्ट करेंगे ही करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि 1826 में वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में भी सब पैरेलली चल रहा है कॉन्फ्लिक्ट, ज्यादातर अठारह सौ एटीन ट्वेंटी से ही शुरू हुई, ठीक है, और ये लगातार एटीन फोर्टीज, एटीन फिफ्टीज तक चलती रहती है, ठीक है। तो एटीन थर्टीज में लगातार वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में भी कॉन्फ्लिक्ट चली, लेकिन इसमें अगेन जीत किसकी हुई? यूरोपियन सेटलर्स की। और दोस्तों वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में भयंकर मसाकर हुआ था। वैसे सबसे ज्यादा मूल निवासियों को क्वींसलैंड में मारा गया था, ठीक है, लेकिन यहां पे भी बहुत मैसेकर हुआ। पिंजारा मैसेकर जो है वो बेस्ट नोन है। और इन सबको देखिए, आज तो यूरोप इस सब पे शर्मिंदा है, और अगर ऑस्ट्रेलिया में आप जाए तो वहां पे म्यूजियम है, जो इनका नेशनल म्यूजियम है, ये जो मसाकर हुआ है ना, फोटोज मिलेगी आपको बाकायदा, मतलब ओरिजिनल फोटो नहीं लेकिन बाकायदा पेंटिंग्स एंड उसमें दर्शाया गया है, ठीक है। तो ये चीज, उसके बाद फिर वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया को पूरा अपने कब्जे में लिया, फिर साउथ ऑस्ट्रेलिया को उन्होंने अपने पूरा कब्जे में लिया, ठीक है ना। और साउथ ऑस्ट्रेलिया में भी लगातार ये लोग बढ़ते ही गए। फिर क्वींसलैंड में बहुत ज्यादा मसाकर हुए। क्वींसलैंड में एक रिसर्च में यह पता लगाया गया था कि यहां की नेटिव फोर्स, फोर्स ने चौबीस हजार और शायद पैंसठ हजार तक मूल निवासी यहां पे मारे गए। तो बहुत बड़ा आंकड़ा है, आंकड़ा है। तो क्वींसलैंड में सबसे ज्यादा यहां पे लोगों को मारा गया, मूल निवासियों को मारा गया ब्रिटिशर द्वारा। तो उन्नीस सौ चौंतीस आते आते ऑस्ट्रेलिया पे पूरा कब्जा हो गया था। लेकिन वही है ना, इनके जो हाथ हैं, ये यूरोपियंस के हाथ है ना, खून से रंगे हैं। जहां पे भी इन्होंने कॉलोनाइज किया, मसाकर करना शुरू किया। अगर वो मूल निवासी होते थे, देखिए जो इंडिजिनस पीपल हैं वो क्या करेंगे, ना ही उनके पास अवेयरनेस है, ना ही उनके पास ताकत होती है इतनी ज्यादा, ना ही उनके पास मॉडर्नाइज्ड वेपन्स, तो बेचारे उनके ऊपर तो बहुत ज्यादा, अ, इन्होंने कहर बरपाया। तो ये लेक्चर था दोस्तों, आई होप आपको पसंद आया होगा। एक और जेनोसाइड, और अब मेरे ख्याल में मैंने सारे जेनोसाइड्स लगभग लगभग कवर ही कर दिए हैं। अगर आपको कोई और जेनोसाइड, वैसे कमेंट बॉक्स में कोई जेनोसाइड लेक्चर के से पूछने से पहले एक बार सर्च कर लीजिएगा उस पर लेक्चर है कि नहीं। जो मैंने कवर नहीं किया है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, वो मैं कवर कर दूंगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.